और 3 साल का गडियोशन, 4 साल-5 साल में भी पूरा नहीं हो पारा है देख रहे हैं कि मगद इनिवर्सिटी में लाखो अस्टुएंट्स का भविस जो है बर्वाद किया जा रहा है जो लाखो अस्टुएंट्स है, सारे 3 से 4 लाख अस्टुएंट्स है उनका भविस खत्रे में हैं, उनके भविस के साथ खिलवार किया जा रहा है। आप लोग फॉर्म नहीं भर पाईएगा। इसको लेकर कई बर भवाँ धर्ना पदर्सन हुआ, हंगामा भी हुआ। और अब छात्र प्लान कर रहे हैं कि बड़ा अंदुलन किया जाए जिससे इन्वर्सिटी की निंद खूले। छात्र निता दिलिप जो है इसकी अगवाई करने वाले हैं, उन्होंने छात्रों से सहयोग मांगा है, क्या कहा है दिलिप ने सुनिये। नमस्कार दोस्तों मैं दिलिप कुमार, दोस्तों मगद इन्वर्सिटी सहित बिहार के लगभग सभी इन्वर्सिटी, एक दो इन्वर्सिटी को अगर हम छोड़ दे तो लगभग सभी इन्वर्सिटी का ग्रिजुएशन और पीजी का सेशन बहुत लेट चल रहा है, और त अक्टूबर 2021 में पार्ट 2 की परिक्षा हुई ओभी OMR सीट पे हुई और 6 महिना बाद भी अभी तक रिजल्ट नहीं आया है जबकि जून 2021 में उनका अग्रिजोशन पूरा हो जाना चाहिए लेकिन अभी पार्ट 2 का रिजल्ट भी नहीं आया है और 6 महिना पहले परिक्षा हुई थी OMR सीट पे उन्हें 22 सेशन का भी सेशन लेट चल रहा है उनका भी अभी कोई ठिकाना नहीं है कि कब उनका अग्रिजोशन होगा मगद इनवर्सिटी के 2023 सेशन का अभी तक रिज़्टेशन नहीं हुआ है जबकि 2023 सेशन का अभी पार्ट 2 की परिक्षा हो जानी च चाहिए लेकिन अभी तक रिज़्टेशन नहीं हुआ है तो आप देख रहे हैं कि मगद इनवर्सिटी में लाखों स्टुएंट्स का भविस जो है बरवाद किया जा रहा है और इसके लिए मगद इनवर्सिटी परसासन मगद इनवर्सिटी के वीसी और सरकार बिहार सरका दे एक साथ तो लगभग सारे 3-4 लाख स्टुएंट्स है जिनका की गर्योशन हो जाना चाहिए था लेकिन अभी तक किसी का रिजल्ट नहीं आया है तो किसी का परिच्छा नहीं हुआ है और इस कारण जो लाखों स्टुएंट्स सारे 3-4 लाख स्टुएंट्स है उनका भ इभरती सिट्वूर्सिटि को ले लिजिए यहां तक कि मितला इनवर सिटी का सेशन पहले सही हो गया था ओ giàए वह बहु अभी घरवर चल रहा है तो एक दो इन्वर सिटी को बिहार में थोड़ते तो सभी में इनवर सिटी का सेशन लेट चल किया जाए समय पे परिक्षा हो समय पे रिजल्ट आए और इसकी सुरुवात हम लोग मगद इनवर्सिटी से कर चुके हैं मगद इनवर्सिटी में हम लोग दो बारा अंदोलन किये 12 अपरेल को और 27 अपरेल को और इसके बाद फिर हम बहुत जल्द बहुत जल्द हम लोग मग चला रहे हैं तो आप तमाम छात्र प्रgres तो हम आगरार कर्iban रहे हिंगत जो लोग भी चाहते हैं कि तीन साल का गरिजेशन तीन साल में पूरा हो, जो pending result हो जल्द result प्रकासित हो, जो परिक्षा नहीं हुई हो, परिक्षा आयुजित हो, और तीन साल का गरिजेशन तीन साल में हो, दो साल का PG का कोर्स दो साल में हो, तो आप सभी हमें phone करके या WhatsApp पे message मेसेज करके बताइए कि आप हमारे मुहीं में साथ देना चाते हैं आप हमारे साथ आंदोलन में सामिल होना चाते हैं हमारा मोबाइल नंबर है 7282 005656 और मगद इनवर्सिटी के जो छात्र छात्रा हैं उनसे हम आगरा कर रहे हैं कि आप लोग जल से जल्द हमें फोन करके य जब आंदोलन में छात्र छात्राओं की संख्या जैदा हो तो यह जिम्मेवारी अब आप लोगों पर है क्योंकि हम आपके लिए आगे बढ़े हैं हम आपके भविस्ट के लिए आगे बढ़े हैं आपका सेशन सुधार हो जाए इनवर्सिटी का आपका समय परिक्षा हो सम आपका रिजल्ट परिक्षा नहीं हुई है वो परिक्षा आउजित होगी तो जो भी मगद इनवर्सिटी के छात्र छात्रा हैं हैं आप लोग भी हमें फोन करके या वाट्ट्टाप में मैसेज करके जल्द से जल्द बताईए कि आप लोग आंदोलन में सामिल होना चाहते तो जैसे ही हमारे पास संख्या बल हो जाएगा स्टुडेंट्स का छात्र छात्राओं की संख्या हो जाएगी एक जितना हम संख्या चाते उतना संख्या हो जाएगा तो जल्द ही हम चार-पांच दिन के अंदर ही अंदोलन की तिथी की घोसना कर दें अगर दो दिन के अंदर अगर दो दिन में ही आप लोग फोन करके इतना संख्यावल जुटा दिये जितना अंदोलन के लिए चाहिए लगभग तो हम दो दिन में ही यानि कि दो दिन के बाद तीसरे दिन ही अंदोलन की तिथी की घोसना कर देंगा और जल से जल रिजल्ट देना परेगा जो रिजल्ट नहीं आया और जल से जल परिक्छा लेनी परेगी जो परिक्छा आभी तक नहीं हुई है तो आप जो लोग भी जितने भी छात्र-चात्रा है मगद इनुबर्सिटी के चाहे आप जिस कॉलेज के भी छात्र हों चाहे आप जिस जिला में भी हों आप सभी कमर कस लिज़े आप लोग तयार हो जाईए अंदोनन के लिए क्योंकि अगर आप घर बैटे रहिएगा तो आपका ग्रियोशन 5-7 साल में भी पूरा नहीं होगा और आप देख रहे हैं कि 8 साल बाद बिहार में सची वाले साहे की वेकेंसी आईए अगे भी हो सकता है दरोगा बहाली का फॉर्म आजाए या सेंटरल लेवल का सेंटरल सरकाल का या किसी और अने स्टेट का ग्रियोशन लेवल पे जो भी वेकेंसी आएगी आप लोग फॉर्म नहीं भर पाईएगा और 8-8 साल 10-10 साल के बाद ये वेकेंसी आती है बिहार में बहुत सारी वेकेंसी तो आप सोचिए कि आगे भी जो वेकेंसी आएगी ओ फिर 10-8 साल के बाद आएगी तो आप लोग अगर अंदोलन में आते हैं हमारा साथ देते हैं तो आपका अग्रियोशन पुरा हो जाएगा तो आप फॉर्म भर पाईएगा और अभी सचिवाले सा है का आठ साल बाद फॉर्म है आप लोग नहीं भर पाई जबकि आप मेंसे लाखो अस्ट्रेंट्स का अग्रियोशन 2020 में कि नहीं का 2021 में पूरा हो जाना चाहिए था बहुत सारे अस्ट्रेंट्स जो लाखो अस्ट्रेंट्स है लेकिन मगाद इनवर्सिटी कि लापरवाह के कारण और और संबेदन सीलता के कारण आपका अग्रियोशन पुरान नहीं हुआ जिसके कारण आप जो लाखो छात्र छात्रा है फॉर्म नहीं भर पाए तो इसलिए आप लोग कम से कम अब एक जुट होईए और जहां भी आप हैं जिस दिन आंदोलन का डेट रखा सेक्रो छात्रा हैं लर्कियां हैं जिनकों की एक नंबर दो नंबर से फेल कर दिया गया जान बुझकर तो ओ भी एक जुट होईए हम आपके लिए भी इसमें लर रहा हैं तो जब भी आंदोलन रखा जागा आप लोग आईए और आप लोग फोन करके बताईए हम आप इनुबर सिटी की जो छात्रा हैं अरविन महिला कोलेज की जिनको एक नंबर दो नंबर तीन नंबर से फिल कर दिया गया किसी को पांच नंबर से फिल कर गया तो हम आप लोग के लिए भी लरेंगे और वी सी से हम लोग अंदोलन करके ये मांग रखेंगे कि आप लोग को जो है रिजल्ट जो है आप लोग के रिजल्ट को सुधार किया जाए आप लोग को पास किया जाए बगएर एक्जाम लिये ही आप लोग के रिजल्ट को सुधारा जाए और पास कराया जाए क्योंकि ये गलती इनुबर सिटी की है आपकी गलती नहीं थी तो इसलिए जो 17- से जल्द आंदोलन की तिथी की घोसना कर सके और एक बड़ा छात्र आंदोलन कर सके और जैसे एक बड़ा छात्र आंदोलन होगा तो आप यकीन मानिए कि आपका जो पेंडिंग रिजल्ट हो प्रकासित हो जाएगा जिनका सेशन लेट चल रहा है सेशन सुधर जाएगा जिन और PG दोनों के लिए और हर सेशन के लिए जिस सेशन का भी सेशन लेट चल रहा है या पेंडिंग है रिजल्ट उन सब के लिए हम लोग लग लग रहा है चाहे वो ग्रिजेशन हो पीजी तो आप लोग साथ दीजिए जितने भी मगद इनुवर्सिटी के चात्र चात्रा हैं आप लोग जितनी जल्द फोन करके हमें बताईएगा हमारे पास एक संख्या हो जाएगा हम तुरत आंदोलन की टिती की घोसना कर देंगे और बहुत जल्द मगद इनुवर्सिटी में सेशन सुधारने के लिए पेंडिंग रिजल्ट जारी करने और जो परिच्छा नहीं ह हैं अब काफी नराज हैं आक्रोसित हैं और उन्होंने आंदोलन करने का फैसला लिया है तो देखने वाली बात है कि कितना असर होता है मगद इस विद्धाले पर हलाकि छात्रों की इस्तिती जो है दिन पर दिन खराब होते जा रही है क्योंकि वह रिजल्ट की इंतिजार म में कई फॉर्म नहीं फिलब कर पा रहे हैं तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद है लाइक जर करें हमारी चैनल एन्वीसी 24 को सब्सक्राइब जरूर कर लें धन्यवास